दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है write each of the following as a decimal. हमें इस किसमें लिखना है? डेसिमल। तो यहाँ क्या है? Three thousand three hundred plus six plus nine plus five upon ten plus eight upon hundred. अगर हम देखेंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? जीरो पॉइंट फाइव आएगा ये, प्लस यहाँ कितने जीरो है? वन टू, तो यहाँ जीरो पॉइंट जीरो एट आएगा, यही आएगा। अगर हम इसको प्लस करेंगे तो कितना आएगा? जीरो पॉइंट एट और जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आएगा? पॉइंट फिफ्टी एट आ जाएगा ये, ठीक है। वो आगे अगर हम प्लस करेंगे तो थ्री कितना आएगा? थ्री सिक्सटी नाइन, और पॉइंट, ये पॉइंट है, इसको प्लस करेंगे तो फिफ्टी एट। तो ये हमारा क्या हो गया है? Write each of the following decimal. हमें डेसिमल में लिखना है, इसको दिया आएगा three sixty nine point fifty eight आ जाएगा। अब इसको देखो, इसको हम प्लस करेंगे सेवन, तो ये क्या आ जाएगा? देखो सेवन हंड्रेड नाइन आएगा सीधे सीधे। अब टू, देखो टू को मैं क्या लिखूंगा? टू को मैं लिख, टू को लिख सकता मैं पॉइंट टू, क्योंकि एक जीरो तो एक है, प्लस कितने जीरो है? वन टू थ्री, यहाँ एक है, तो थ्री डिजिट, डिजिट चाहिए मुझे, वन टू थ्री, एक तो हो गए, टू टू, यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे आएगा, क्योंकि थ्री डिजिट चाहिए तो क्या आएगा ये? अगर मैं इसको जोड़ूंगा zero zero six plus zero two, ठीक है, जी सिक्स ऐसे रहेगा, जीरो टू, तो यहाँ पे पॉइंट टू हंड्रेड सिक्स आ जाएगा ये, okay, point two hundred six आ जाएगा, ओके। अब यहाँ देखो ए, एक जीरो है तो पॉइंट कितना आएगा? एट आएगा, प्लस कितने जीरो, दो जीरो है तो पॉइंट जीरो फाइव आएगा, क्योंकि भाई वन टू तो टू डिजिट का पॉइंट है, प्लस यहाँ पे कितना आएगा? वन टू थ्री है तो point one two three digit, ठीक है। अब इसको जोड़ दो, देखो कितना point zero zero four, point zero five और पॉइंट एट, फोर का फोर, फाइव का फाइव, एट, तो हमारा क्या आ जाएगा? पॉइंट एट फाइव फोर। यहाँ पे हम आगे जीरो लगा सकते हैं, यह आ जाएगा हमारा, ओके। यहाँ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो सीधा प्लस ट्वेंटी फोर, वन टू तो पॉइंट जीरो वन, ओके। अब देखो फिफ्टी, तो फिफ्टी और सिक्स कितना हो जाएगा? फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। अब देखो टेन, अब देखो टेन क्या लिखा जाएगा? पॉइंट वन लिखा जाएगा, प्लस हंड्रेड है तो पॉइंट जीरो सेवन लिखा जाएगा, और प्लस थाउजेंड है, वन टू थ्री जीरो है तो पॉइंट जीरो थ्री डिजिट होना चाहिए एट, ठीक है। अगर हम इसको प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा? Point zero zero eight, point zero seven, point one, तो एट सेवन वन, तो कितना आएगा? पॉइंट वन सेवन एट। इसको हम डेसिमल में लिख सकते हैं, ओके।